यह कहां का नियाएं मोदी जी काले अंग्रेज हैं मोदी जी काले हैं तो क्या हुआ दिलवाले मोदी मोदी जी काले हैं तो क्या हुआ गरीबों की रखवाले हैं और मोदी जी काले हैं तो क्या हुआ तेरे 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 चाहने वाले हैं पूरा हिंदुस्तान के चाहने वाले हैं मोदी मोदी को हिंदुस्तान प्यार करता है और हिंदुस्तान को मोदी प्यार करता है के शिए गो आपने मोदीजी को और हिंदुस्तानियों को काला अंग्रेज कहा है मैं आपसे कहूंगा अपने इतैलियन रंग पे न इत्तना गुमान कर ऑप सिद्दू जी और गॉंग्रेस पार्टी अपने इतैलियन रंग पे न इतना गुमान कर 23 तारीक को ये इटैलियन रंग भी उधर जाएगा नतीजे का इंतजार कर 23 तारीक पात्रा हो मेंड़ की तरह बस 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 मौसमी मेंड़ को तरह तरह तो को यल चुप रहती है ठोको तारी इसको भाव क्यों देना तो मैं उसको बताता हूं ताट्रे पात्रे को कोड के लिए और शतीरी को जफ़ा डालने की कोशिश कर रही है उसको बता रहते हैं हाथी चले बीट बजार आवाज ना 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 आवाजे यहाए एक हजा सब समझ जाएंगे इसकी आवाज आ रही है सब समझ जाएंगे तो सुरो पिकु टात्रा यह क्या है पिकु टू टू जो भी है जो भी है चलो चुल सुन तू बात करता है महला सचक्तिकरण की तू बात करता है महलों के सम्मान की अरे जहां तू अपनी फोटो लगाए बैटा है ना उजवला स्कीम में वो महला भी सिलंडर खरीद नहीं पारी और वो भी फूंक रही है चुला फूं फूं नमबर एक, 36 गड़ों में, 36 गड़ों में 55,000 लड़कियां जाके बंबाई की मंडियों में भी कितिंकू उटात्रा, सुन, तेरे कानों की महल निकालता हूँ मैं आज, बीजेपी के स्टेटों में, 15 साल में 532 परसेंट इंक्रीज, 532 इंक्रीज, इं रेप केसि अगेंस चिल स्कीम में सिर्फ 16 परसेंट पैसे खर्चे हैं, औरत की इज़त बचाने वालों यह किया तुमने, और जो बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ स्कीम, उसका 400 करोड टोटल 700 करोड में से 400 करोड मोधी फोटो खिचाने में लगा गया, फोटो, मोधी की फोटो, अख़बारों मे विकास कराया, लोगों का मूर्ख बिनाया, कूटने और लूटने से वेल नी मेरा यारो धूडों में टक्तूर आया, ठोकोतारी, यह तुम्हारी महला सरंग रक्षन है, बेटी बचाओ, बेटी बिनाओ, मैं कहता हूँ, मोधी प्रांट करते हैं, आजादी की शाम नहीं हो मेरे रबतुसियों कौन कहता है, परमात्मा मंदिर मस्जिद में चुपाए, जैसे तिलों में तेल, सागर में लेरे, फूलों में, फुश्बू, गन्ने में गुड़, ऐसे मेरा परमात्मा तुम्हारे दिलों में हरी नारा इन अल्ला वाह गुरूपन के छुपाए, मैं प तुमने ग्यारा लाक करोड, तीन सो से उपर परसेंट, तीन सो सतर चार सो परसेंट ड्यूटी, बीजल पे, दो सो सतर परसेंट पेट्रोल पे, ओ मोदी, ओ बेड़ा बैडियो तेरा, ओ बेड़ा गर्क करने वाले आ, मैं बोल रहा हूँ, इस देश को पेचा मोदी, वांच्स को पेंच साल में खरजा चड़ाया तुमने, हिंस्तान पे, सत लाग करोड रुपया एक साल कोई बोलने वाला है मैं ये प्रेस वाले खड़े इस से साथ प्रेस कंफरंस हो में सवाल पूछ चुका हूँ अच फिर पूछता हूँ एक दिन में बाईस सौ करोड रुपया हिंदुस्तान के हमीर एक दिन में कमाते है और एक दिन में बाईस सौ करोड रुपया बाईस सौ करोड रुपया हिंदुस्तान के खजाने को करजे में जाता है क्या ये तेरा इंसाफ है साथ लाग करोड एक साल में चड़ा दिये तुमने हिंदुस्तान के नवजात सिशू के सर पे करजा जो 50 लाग करोर चड़ा 64 साल में ये तेरी लास्टर भक्ति है नरेंदर मोधी और तुम समझते हो मोधी के 2014 के पहले हिंदुस्तान था यह नहीं ले जी तु भाई मोधी सोचता है 2014 के पहले हिंदुस्तान था यह नहीं एक रेलवे स्टेशन था और एक चाई की दुखान थी हासलो हसलो पर तारी ठोकोज़ राज ओर से यह एक रेज्वेट टेशन था और एक चाई की दुखान थी और मोधी के भक्तों ने खोद के निकाला है भारत हासलो ताड़ी खौद के निकाला है भारत मैं कहता हूं नव्जोथ सिंग सिद्धू सुन मोदी काले अंग्रेजों की क्यों बात करता हूं तो कि तुम एस्ट-ंडिया कंपनी से भी बेतर हो बत्तर हो तुम मैं कहता हूं परमान देता हूं कि जब तुम पैदा नहीं हुए थ तो अंबेगकर साब में हिंदुस्तान का संविधान बना दिया था जब तुम अपनी मम्मी की कोधी में सोजा बेटा सोजा लला लोरिया सुनते थे तो चाचा नहरू ने अंदर इक्ष में यान भेज़ दिया था ठोको ताली तुम बात करते हो कॉंग्रस की तुम बात करत से निकले थे और पुला पुला चलने लगे थे तो भाबा आटॉमिक रिसर्च सेंटर बन गया था भाखरा दैम बन गए थी जिस दिन तुम स्कूल की तरफ जाना शुरू हुए थे तो आई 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 एम बन गए थे और जब तुम और लाचियां लेकर आरेसेस की शाका में टिकूं टिकूं कर रहे थे तो हिंदुस्तान तीन जन्गें जी चुका दा ठोको तारी वोतले खौल के जाएंगा मोधी तरी अगर जवाब देना हो तो देना कि किसी गली किसी महले किसी चाल तेरे घर यह गुरू को बिन सिंग का सिख अकेला आएगा अकेला और अगर आमेदान में नरिंदर मोधी मेरे गुरू ने कहा बंदाओ चंगा जड़ा वचंदा पका और और वो चंगी जिसकी आँखों में शर्म और हया होती और कौन सब वचं निभाया है तुने रगकुल रीच सदा चली आई प्रान जाए पर वचंदा जाई जदी जिएस्ती मु था तो लड़ उन बुदों के उपर आज यह प्रेस वाले पता नहीं दिखाते क्यों आओ मां करता हूं लड़ भोल के जी एस्टी पर लड़ेगा वपारी माड़ा ले तुने तेरी जीएस्टी से बाहर माल्या की शराब तेरी जीएस्टी के बाहर अमबानी का तेल तेरी आढानी की बिजली यह तेर quand you must say a छोटा वपारी जो एक छोटी सी जगह पर एक्यास देता था और बड़ा विपारी सारे हंदुस्तान में देता था बड़े वपारी का टेक्सट नीचे आ गया और छोटे का बढ़ गया छोटा वपारी पहले दस करम चारी रखता था अब ये तिरा इंसाफ है बाहर से विदेशों से ब्लैक मनी नहीं लाया तू एक बंदे का नाम नहीं बताया और यहां जो काला धन था उसे गुलाभी करके अपने बैंकों में जमा करा लिया साथ सौ 55 करोड अमिर्षा के बैंक में 670 करोड जहेशबाय बार मंतरी के बैंक में एक जवाब नहीं आए को हैका रुपया जमा चराया और को लाइन में खड़ा करा आया और कोई एडानी खड़ा हुआ है था को यहां माली को ठीटा हुआ पहर्यापक इस् criterion तेरा नरेंदर मोडी यह यह इन्साफ है । दो करोड नौकरी बोली थी मेरेंदर मोडी तुम्हें तो करोड नौकरी ऑवाना राम मिला ना रोजगार मिला हर कली में मोबाइल चलाता हुआ एक बेरोजगार मिला ठोको तारी बोले सो निहाल एजेंटों का राज बना दिया यूँवारोजगार से गया बहनों भायो अब नहीं कहता बहनों भायो अब आ मुद्धों पे भगवडाय तू नरेंदर मोदी भाग रहा है मुद्धों से जबोलना दो करोड नोकरी मैं बोलता हो तुम्हें सच बोलता हूँ दो करोड नोकरी मिली थी पांथ साल में मोधी के अनुसार मिली कितनी इंटरनेशनल लेबर और्गनाइजिशन कहती है आठ लाग नोकरी मिली 25 लाग नोकरियां भरी दी आज रा आज राहूल गांधी कह रहा है कि 25 लाग नोकरी भी परूंगा और जो गरीब है जो किसान है जिसके घर एक टाइम रोटी नहीं बनती 72 रुपया उसके घर भी बेज गरें यह वचन है राउल गांधी का किसानों का करदा माफ करूँगा दो घंडे में माफ फो ठोकतारी एक ने जो का उतिया तुक आई अब की बार मोधी सरकार जी तूब आई एक मेरा नारा भी लगा देना जब यह गया आपकी बार मोधी सरकार तो तुम कहना बसकर या अ हाँ आज मैंने यह कहा है मैंने का मोदी उस नई व्याही हुई दुलहन की तरह है जो रोती कम बेलती है और चूड़ियां ज्यादा खड़काती है लगी पर मैं बताता हूं क्या है मोदी उस नई दुलहन की तरह है जो रोती कम बेलती है और चूड़ियां ज्यादा खड़काती है ताके महले को पता लगता रहे कि वो बड़ा काम कर रही है यही मोदी सरकार में वे ठोको तारी तो वह एक इसका प्यादा खुद तो जवाब देता नहीं बरदान मंत्री अपने आपको बड़ा डाउन समझता है यह तो प्रेस से भी बात नहीं करता अब नहीं होती है अब तो हीरो हीरो इसे बात करता है क्या जमाना आ गया बाई क्या जमाना आ गया पत्रकार सियासत कर रहे हैं एक्टर इंट्रव्यू ले रहे हैं और सियासत दान एक्टिंग कर रहे हैं क्या बात मैंने सुना था कि बीजेपी का नेता और अभिनेता दोनुं बेवकूफ बनाते हैं अभिनेता तिन गंदे के लिए बनाता है और बीजेपी का नेता पूरी उमर बनाता है बेवकूफ टोको ताली हां तो बहुत बहु किया ग झाल झाल